नमस्कार, ceonlineclasses में आपका स्वागत है और आज हम बात कर रहे हैं संसदीय समितियों के बारे में। सबसे पहले prakalan samiti. वित्तीय व्यवस्था पर संसदीय नियंत्रण वित्तीय समितियों के माध्यम से किया जाता है और वित्तीय समितियां निम्नलिखित हैं। तो prakalan samiti भी एक वित्तीय समिति है। prakalan samiti में सिर्फ लोकसभा के सदस्य होते हैं, राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं। prakalan samiti में सदस्यों की संख्या तीस होती है। सदस्यों का चुनाव प्रतिवर्ष आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के माध्यम से होता है। कोई मंत्री समिति का सदस्य नहीं हो सकता है। prakalan samiti का सदस्य कोई मंत्री नहीं हो सकता है। सदस्यों का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। prakalan samiti के प्रत्यावेदन पर संसद बहस नहीं, संसद में बहस नहीं होती है, परंतु यह समिति अपना कार्य वर्ष भर करती है और इसका दृष्टिकोण सदन, अपना दृष्टिकोण सदन के समक्ष रखती है। समिति का मुख्य कार्य प्रशासन में मितव्ययिता और दक्षता संबंधी सुझाव देना है। समिति का ये कार्य है कि किस तरह से इकोनॉमिकली और एफिशिएंसी लाई जाए, ये इस समिति का मुख्य कार्य है। दूसरी है lok lekha samiti. इस समिति में बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा से और सात राज्यसभा से। इस समिति के अध्यक्ष के रूप में विपक्ष के किसी नेता को नियुक्त किया जाता है। इसे prakalan samiti की जुड़वा बहन भी कहा जाता है। इस समिति के सदस्यों का कार्यकाल भी एक वर्ष होता है। समिति का मुख्य कार्य है विनियोग लेखों की जांच करना। समिति भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा दिया गया लेख परीक्षण संबंधी प्रत्यावेदनों की जांच करती है। समिति उन परिस्थितियों की जांच करती है जिसके कारण संसद द्वारा प्रदान की गई धनराशि के अतिरिक्त धनराशि का व्यय करना पड़ रहा है। जितनी संसद ने धनराशि दी है, अगर उसके अतिरिक्त कोई धनराशि व्यय हो रही है तो उसकी भी जांच करती है lok lekha samiti. अगली है sarkari upakram samiti. इस समिति में बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा के, सात राज्यसभा के, जिनका चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व सिद्धांत के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के माध्यम से होता है। यह एक स्थायी समिति है, फिर भी इसका गठन हर वर्ष होता है। ये समिति हमेशा स्थायी रहती है, लेकिन इसका हर बार इसका गठन होता है। कोई मंत्री समिति का सदस्य नहीं चुना जा सकता है। समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामजद किया जाता है। जो समिति का अध्यक्ष होता है वो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। समिति के मुख्य कार्य हैं सरकारी उपक्रमों में संबंध में नियंत्रण तथा महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट पर विचार करना, सरकारी उपक्रमों की उत्पादक उत्पादन क्षमता एवं कार्यकुशलता पर विचार करना, ये भी इस समिति का कार्य है।
आगे है karya mantrana samiti। लोकसभा की समिति में अध्यक्ष सहित पंद्रह सदस्य होते हैं। लोकसभा का अध्यक्ष karya mantrana samiti का पदेन अध्यक्ष होता है, जो मतलब karya mantrana samiti है उसका अध्यक्ष वो है, लोकसभा का स्पीकर होता है। राज्यसभा की karya mantrana samiti में सभापति एवं उपसभापति के अतिरिक्त ग्यारह अन्य सदस्य होते हैं। ये एक ऐसी समिति है जो लोकसभा की अलग होती है जिसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, और राज्यसभा की अलग होती है जिसमें ग्यारह सदस्य होते हैं, सभा और उपसभापति को छोड़ के। राज्यसभा का सभापति जो राज्यसभा की karya mantrana samiti होती है उसका पदेन होता है। gair sarkari sadasyo ke bedheyako tha sankalpo sambandhi samiti, इस, इसका गठन लोकसभा में किया जाता है और इस समिति में पंद्रह सदस्य होते हैं। समिति का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। इस समिति का अध्यक्ष लोकसभा का उपाध्यक्ष होता है। जो gair sarkari sadasyo ke bedheyako tha sankalpo वाली समिति है, इसका जो अध्यक्ष होता है वो लोकसभा का उपाध्यक्ष होता है। अब तक गठित संयुक्त समितियों में शंकरानंद की अध्यक्षता में बोफोर्स मामले की जांच के लिए उन्नीस सौ सत्तासी में gair sarkari sadasyo ke bedheyako tha sankalpo वाली समिति का गठन किया गया था। रामनिवास मिश्रा की अध्यक्षता में हर्षद मेहता शेयर घोटाले की जांच के लिए भी उन्नीस सौ बयानबे में इस तरह की एक समिति का गठन किया गया था। तो दोस्तों, आज हमने जो हमारी sansadiya samitiyan हैं उनमें से शुरुआती पांच के बारे में पढ़ा और नेक्स्ट में हम जो बची हुई हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।